नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे YouTube channel में। आज की वीडियो के माध्यम से हम जानने की कोशिश करेंगे कि उड़ीसा में स्थित पुरी में जो जगन्नाथ जी का मंदिर है उसमें जगन्नाथ महाराज को खिचड़ी का ही भोग क्यों लगता है। हर साल आषाढ़ मास की शुक्ल पक्ष की द्वितीय तिथि को पुरी के जगन्नाथ मंदिर में रथ यात्रा निकलती है। रथ यात्रा का यह सालाना उत्सव नौ दिनों तक चलता है। रथ यात्रा के पहले दिन भगवान को रथ के रथ को पाँच किलोमीटर तक खींचा जाता है और यह रथ गुंडीचा मंदिर तक पहुंचाया जाता है, जो भगवान श्री कृष्ण की मौसी का घर है। वहीं भगवान आठ दिनों तक मौसी के यहाँ रहते हैं और नौवें दिन यानी देवशयनी एकादशी से एक दिन पहले आषाढ़ मास की शुक्ल पक्ष की दसवीं तिथि को भगवान जगन्नाथ मंदिर में वापस आ जाते हैं। इस रथ यात्रा को देखने के लिए न केवल देश बल्कि विदेशों से भी भक्तजन आते हैं। अगर आप जगन्नाथ मंदिर गए हैं तो आपने देखा होगा कि वहाँ सबसे पहले खिचड़ी का भोग लगाया जाता है। दरअसल इसके इसके पीछे एक कथा बताई जाती है। बताया जाता है कि भगवान जगन्नाथ की एक परम उपासक भक्त थी कर्माबाई, जो भगवान को अपना पुत्र मानती थी और उसी तरह उसे स्नेह भी करती थी। कर्माबाई काफ़ी वृद्ध महिला थी, लेकिन हर रोज भगवान जगन्नाथ को भोग लगाना नहीं भूलती थी। एक बार कर्माबाई के मन में आया कि क्यों ना एक बार अपने हाथों से भगवान जगन्नाथ को भोग लगाया जाए, लेकिन उसके मन में शंका भी थी कि क्या वह उनको पसंद आएगा भी या नहीं। भगवान जगन्नाथ कर्माबाई के मन की इच्छा को जान गए और वह एक दिन सुबह सुबह उनके घर चले गए और बोला कि मुझे बहुत तेज भूख लगी है, इसलिए जल्दी कुछ बनाकर दे दीजिए। तब जाकर उन्होंने झटपट से खिचड़ी बना दी, क्योंकि उसको बनाने में ज़्यादा समय नहीं लगता। कर्माबाई ने भगवान को खिचड़ी परोस दी और खुद पंखा करने लग गई। भगवान बड़े चाव से खिचड़ी खाने लगे और कर्माबाई से कहा कि यह मुझे बहुत पसंद आई, अब से वो रोज़ खिचड़ी खाने आएंगे। भगवान जगन्नाथ की बात सुनकर कर्माबाई बहुत प्रसन्न हुई। उस दिन के बाद कर्माबाई हर रोज़ रोज़ाना जल्दी खिचड़ी बना देती थी और भगवान जी को खिचड़ी भगवान भी खिचड़ी खाने आ जाते थे और मंदिर के कपाट खुलने से पहले मंदिर वापस चले जाते थे। एक दिन जब कर्माबाई खिचड़ी बना रही थी तब एक महात्मा ने देखा कि कर्माबाई बिना स्नान किए और रसोई बिना साफ किए खिचड़ी बना रही है। तब वह महात्मा ने कर्माबाई को समझाया कि ऐसा करना गलत है।
अगर प्रभु के लिए भोग बना रही हैं तो स्नान करके और साफ सफाई के साथ नियमों का पालन करते हुए भगवान का भोजन तैयार करें। महात्मा की बात कर्माबाई को समझ में आ गई। अगले दिन भगवान जगन्नाथ कर्माबाई के यहाँ पहुंचे और खिचड़ी का इंतजार करने लग गए। क्योंकि कर्माबाई स्नान व साफ सफाई पे ज़्यादा ध्यान दे रही थी और नियमों के तहत भोजन तैयार कर रही थी, तो ऐसे में भगवान ने जल्दी जल्दी खिचड़ी खाई और बिना मुंह धोए चले गए, क्योंकि कपाट खुलने का समय हो चुका था। मंदिर के पुजारी ने कपाट खोलते ही देखा कि भगवान जगन्नाथ के मुंह में खिचड़ी लगी हुई है। जब पुजारी ने भगवान से इनकी वजह जानी तो भगवान ने सब कुछ सच सच बता दिया और कहा कि भगवान तो केवल भाव के भूखे हैं। अगर सच्चे मन से भक्त केवल पत्तों का भोग लगाए तो वह स्वाद सोना चांदी की थालियों में लगे भोग से ज़्यादा होगा। जो स्वाद भक्त के भाव में होता है वह छप्पन भोग से कहीं ज़्यादा होता है। और जब यह बात महात्मा को पता चली तो उन्हें बहुत बड़ा बहुत अफसोस हुआ और उसने कर्माबाई से माफ़ी भी मांगी और कहा कि जैसा तुम भोग लगाना चाहती हो वैसे ही लगाओ। महात्मा ने कहा कि भगवान केवल आस्था व श्रद्धा, भगवान को केवल आस्था व श्रद्धा चाहिए, इससे बढ़कर कोई नियम नहीं है ईश्वर की प्राप्ति के लिए। कुछ दिन बाद कर्माबाई ने शरीर को त्याग दिया। उस दिन मंदिर ने पुजारी, मंदिर के पुजारी ने कपाट खोले तो देखा भगवान जगन्नाथ के आंखों में आंसू है। पुजारी ने पूछा, भगवान आखिर क्या हुआ, आप रो क्यों रहे हैं? तब भगवान जगन्नाथ ने पुजारी से कहा कि आज मेरी माँ कर्माबाई इस लोक को छोड़कर मेरे लोक में आ गई है। अब मुझे खिचड़ी कौन खिलाएगा? जिस प्रेम से वो खिचड़ी बनाती थी अब ऐसा कौन खिलाएगा? तब पुजारी ने कहा, हे प्रभु, हम आपको आपकी माँ की कमी महसूस नहीं होने देंगे। आज के बाद से आपके लिए सबसे पहले खिचड़ी का ही भोग लगाया जाएगा। इसके बाद से भगवान जगन्नाथ के लिए हर रोज़ खिचड़ी बनाई जाती है और उनका भोग लगाया जाता है। जय श्री कृष्णा। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब अवश्य करें। धन्यवाद। आपका दिन शुभ हो।